कम्युनिकेशन स्किल्स के पार्ट तीन में आपका स्वागत है। आज के इस एपिसोड में मैं कम्युनिकेशन स्किल्स की कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। अगर आप बैंकिंग फ़ील्ड में जॉब लेने की सोच रहे हो तो कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ज़रूरी है। या फिर अगर आप सेल्स में काम करते हो या फिर आप किसी भी सेक्टर में काम करने की सोच रहे हो या कर रहे हो और आपको दिक्कत आ रही है लोगों से बात करने में, लीड्स जनरेट करने में, लीड्स मिल भी जाती हैं, ठीक है, उसके बाद वो सेल्स हमारी क्लोज नहीं हो पा रही हैं, या फिर बहुत आपकी ऐसी आदत है कि मुझसे तो बात नहीं होती, मुझे तो डर लगता है, मैं आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स को इंप्रूव करवाऊंगा। अच्छा, एक और बात बता दूं, अगर आपको ये पूरा वीडियो नहीं देखना है जो मैं इसमें वैसे समझाने वाला हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट बात नहीं है, अगर आप समझ लोगे तो अच्छा है, लेकिन आपके तो इतना टाइम नहीं मेरे पास, मुझे नहीं समझना इतना सब कुछ। तो हमने इन सभी चीज़ों के ऊपर एक बहुत ही डीप बुक लिखी है। कम से कम 10 से 12 दिन हमने अपना खर्चा किया है और कम से कम 4 से 5 दिन हमने कुछ ऑफिसर्स का खर्चा किया है। उसके बाद एक बढ़िया डिसीजन लेने के बाद हमने एक बुक बनाई है और वो बुक आपको बहुत ही कम कीमत में हम दे रहे हैं, बिकॉज हमने तो एक बार बना दी, हमारा तो ऐसा कुछ एफर्ट्स नहीं लगा है जितना लग गया लग गया एक बार। अब आपको हम वो कम कीमत में इसलिए दे रहे हैं कि अगर आपने वो एक दो बार पढ़ ली और आपने उससे कुछ सीख लिया, ठीक है, तो आपकी लाइफ में जो चार चांद लगेंगे ना वो बढ़िया काम हो जाएगा। मतलब दुआएं आप हमें दोगे तो ठीक है, मतलब पैसा ही सब कुछ नहीं होता है, दुआएं मिलनी चाहिए। बुक का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, 80 पेज का बुक है, हिंदी में बुक है, सारे तरीके बताए हैं कि कहाँ से सीख सकते हो, कैसे इंप्रूव कर सकते हो, टिप्स एंड प्रैक्टिकल नॉलेज दिया है। खुद ने मैंने कैसे किया है ये सब मैंने उसमें बताया हुआ है। जो मोदी जी जैसे बोलते हैं, जो राहुल गांधी जी बोलते हैं, और इसके अलावा जितने नेता हमारे यहाँ पे हैं वो क्यों घंटों घंटों ऐसे बोल जाते हैं, मीटिंग कर लेते हैं, पब्लिक को जोड़ कर रख लेते हैं, मतलब सारी स्ट्रेटेजीज हमने उस बुक के अंदर लिखा है। और कीमत अभी फिलहाल बहुत ही कम है, फोर्टी नाइन रुपीज। अगर ऐसा लगता है कि ठीक है कोई बड़ी बात नहीं है, हम परचेज कर सकते हैं, first link in the description box, please go and purchase now. और हाँ, इंस्टेंट मिलेगी, कहीं कोई वेट नहीं करना, कोई मोटिवेशन की जरूरत नहीं है, इंस्टेंट खरीदो, इंस्टेंट परचेज करो, इंस्टेंट रीड करना शुरू कर दो। पहला पॉइंट हमारे पास है, कॉन्शियस लैंग्वेज आपकी होनी चाहिए और आपके जो शब्द हैं वो एकदम क्लियर होने चाहिए। जैसे मैं आपके सामने बातें करता हूँ, देखिए साफ बोलना भी अपने आप में एक कला है। बहुत सारे लोग ना वर्ड्स को खा जाते हैं, बोलना कुछ चाहते हैं लेकिन एक्चुअली उनके मुंह से चीजें वो वाली निकल नहीं पाती। कैसे होगा, मतलब हमें साफ तो बोलना है सर, पर हमें ना ऐसे थोड़ी घबराहट हो जाती है, मीटिंग के नाम से हमें थोड़ा डर लगता है, दहशत हो जाती है। कैसे करें ये बताइए। देखिए सबसे पहला ये है कि थोड़ा सा ना कम बोलने की कोशिश करो, लेकिन जितना बोल रहे हो ना सामने वाले को क्लियरली समझ में आना चाहिए। जैसे हम बहुत सारे वर्ड्स बोलते हैं, बहुत सारी बातें करते हैं, जल्दी जल्दी बोलने की कोशिश करते हैं और उससे हम गलती कर बैठते हैं। जल्दी नहीं बोलना, अभी धीरे धीरे बोलो, बात को समझा के बताओ, ठीक है। आपने बहुत सारे कॉमेडियन देखे होंगे जो अपना पॉइंट रखते हैं, ठीक है, उनका वही स्टाइल है, वो जल्दी नहीं करते हैं, बड़े धीरे धीरे बोलते हैं और ऑडियंस कितना सब हंसती है, समझ रहे हो ना।
गुड़गांव में ना बेसिकली गुड़गांव में अगर आप रात में 10 बजे के बाद गूगल मैप्स ऑन करो तो वॉइस असिस्टेंट भी नहीं आती है।
उसकी मम्मी भी मना करती है उसको रात में बाहर निकलने से।
तो कोशिश करो बात को शुरू में धीरे रखो, गलतियाँ कम होंगी। जब हम अपनी वीडियोस बनाते हैं तो मैं कभी-कभी ना बहुत तेज़ी में बोलता हूँ, बहुत जल्दी बोलने की कोशिश करता हूँ, तो मुझसे बहुत गलतियाँ होती हैं। लेकिन जब मैं धीरे-धीरे बात करता हूँ, स्लोली स्लोली बोलता हूँ, तो फिर मैं बहुत अच्छे वर्ड्स यूज़ कर पाता हूँ अपने वीडियोज़ के अंदर। तो प्लीज़ कोशिश करो शुरू में धीरे बोलो। सेकंड पॉइंट क्या है, कम्युनिकेशन स्किल्स जब आप सीख रहे हो या किसी से बात करने की कोशिश कर रहे हो तो कोशिश ये करो कि आपकी जो लैंग्वेज हो वो सरल हो, सबसे आसान भाषा में बात करो, समझ रहे हो? ऐसे बात करो कि सामने वाला पांचवी का बच्चा है और मैं उसको बहुत तगड़ी कोई चीज़ें समझा रहा हूँ, ठीक है। जैसे मुझे किसी को जीएसटी समझाना है तो जीएसटी में एक चीज़ नहीं है। कई बारी हम कहते हैं कि ये जो टैक्स जा रहा है वो सरकार को जा रहा है, कई बारी हम कहते हैं कि ये जो सरकार को जा रहा है ना, ये भैया ऐसे यूपी वाली सरकार को जा रहा है, ठीक है। कई बारी हम कहते हैं नहीं नहीं सेंट्रल गवर्नमेंट को जा रहा है, फिर हम कहते हैं अच्छा स्टेट गवर्नमेंट भी होती है। अरे यार तुमने इतना कंफ्यूज कर दिया सामने वाले को, अब वो कंफ्यूजन में है। तो ऐसे बात हमें नहीं करनी, हमें बहुत ही आसान भाषा में बात करनी है। जैसे भैया दो तरीके की सरकार हमारे देश में होती है, जीएसटी वाली बात चली एक्चुअली एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, कभी तुम मेरी टांग खींचने लग जाओ तो प्लीज़ समझो। एक स्टेट गवर्नमेंट होती है और एक हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसमें हम 9% अपना सेंट्रल को देते हैं और 9% अपना स्टेट को दे देते हैं। ये जीएसटी का प्रोसेस है। मतलब आपको कोई भी पॉइंट समझाना है बहुत सिंपल मेथड से यूज़ करिए, बिकॉज आपने अगर सामने वाले को बात नहीं समझाई, ठीक है, आपने एक घंटा वहां पे बक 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 किया और बात सामने वाले को समझ में आई ही नहीं, तो आप जनाब बेकार कम्युनिकेटर हैं, आपसे कुछ नहीं हो रहा। तो कोशिश करो कम शब्दों में अच्छी बातें बोलो और उससे भी इंपॉर्टेंट क्लियर आसान भाषा में बात करो। तीसरा पॉइंट ये है, मैसेज आपका सही से पहुंचना चाहिए, ठीक है। अच्छा ये वीडियो बनाने का क्या कॉन्सेप्ट है, मैं आपको कुछ सिखा ही तो रहा हूं, मैं आपको कुछ समझाने की ही तो कोशिश कर रहा हूं। अगर मेरा मैसेज आप तक क्लियरली नहीं पहुंचा कि भैया हम कम्युनिकेशंस को इंप्रूव करवा रहे हैं, आपका, आपका जो कम्युनिकेशन स्किल्स है उसको इंप्रूव करवा रहे हैं इस वीडियो में, आपको ये बात ही पता नहीं लगी, तो इस वीडियो को बनाने का कोई सेंस बना क्या? ऑब्वियसली नहीं बना। कोशिश ये करनी है कि आपको सामने वाले का दिमाग के साथ साथ आसान भाषा में बात करने के साथ साथ मैसेज क्लियरली पहुंचना चाहिए उसके माइंड में। समझ में आ गई बात? अच्छा एक और बात है, बहुत सारे लोग बातें करते हैं लेकिन सामने वाले को ना हर्ट कर देते हैं, और ये मैंने देखा है रिलेशनशिप में बहुत होता है, ठीक है। बहुत सारे तरीके के रिलेशनशिप होते हैं जिसमें हम कुछ भी ऐसा अनाप शनाप बक दिया, किसी के बाप को गाली दे दी, कुछ कह दिया, बंदी है आपकी, वो थोड़ी नाराज सी हो गई। देखो ये चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, किसी के भी भावनाओं को हमें आहत नहीं करना। अगर हमें गाली भी देनी है तो हम अपनी गर्लफ्रेंड्स को गाली दें सिर्फ, या अगर गाली ही देनी है तो सिर्फ बॉयफ्रेंड को, आगे तक नहीं बढ़ना। समझ रहे हो पॉइंट, समझ रहे हो? मतलब हर्ट नहीं करो किसी को, सामने वाले की भावनाओं को आहत नहीं करना। अच्छा जो मुनव्वर फारूकी को जेल हुआ था उसका क्या मतलब था? उसका मतलब किसी की भावनाओं को आहत करना थोड़ी था। उसने एक जोक लिखा कि मेरी ये जोक सुन के पब्लिक थोड़ी खुश हो जाएगी, मेरी जो ऑडियंस है जिन्होंने मुझे नौ सौ रुपये पे किया है उसको मैं कुछ दे दूंगा।
लेकिन उसने यहाँ पर एक बैड कम्युनिकेटर का काम किया। उसने जो अपनी कॉमेडी में वर्ड यूज़ किए वो सामने वाले की भावनाओं को आहत कर दिया, ठीक, और उसको उसका परिणाम भुगतना पड़ा। क्या हुआ? जेल हुआ एंड वहाँ रहता है वो मस्त एकदम। तो कम्युनिकेशन स्किल्स का ये पहला रूल है कि आपको सामने वाले की बात सुनने के साथ साथ उसकी भावनाओं का ध्यान रखना जरूरी है। अपनी ज़बान से सामने वाले की बेअदबी हमें नहीं करनी कभी भी, ठीक है। ये हमारा चौथा पॉइंट था। इसी के साथ साथ एक और पॉइंट बचा हुआ है कि सही शब्दों का इस्तेमाल करना है। हाँ देखिए, अगर आप ऐसे कम्युनिकेशन स्किल्स का ज्ञान लेने आए हो, मतलब ठीक है बैंकिंग में काम करना है, किसी भी बढ़िया इंडस्ट्री में आपको ऐसे तोड़फोड़ मचानी है, तो कोशिश ये करनी है कि आपके जो शब्द हैं वो एकदम सही से इस्तेमाल हों। जनाब आप कभी परेशान होंगे अपने सिम से या फिर अपनी ऐसे कॉलिंग वगैरह में, तो आपने कॉल किया होगा कस्टमर केयर को और वो आपसे बोलते हैं कि भैया थोड़ी प्लीज़ शब्दों की मर्यादा रखिए, ठीक है, थोड़ा अच्छे से बात कीजिए, हाँ आप लिमिट क्रॉस कर रहे हो, प्लीज़ उसको थोड़ा संभाल के बात करो, वो ये बात कहते हैं। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अपनी शब्दों का हमें हमेशा थोड़ा ध्यान रखना है, ऐसे बदतमीजी करते हुए बात नहीं करनी। बहुत सारे लोग करते हैं लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये हमारा पहला पॉइंट था जिसमें मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें समझाई हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स, ठीक है। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में क्या होता है? नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में होता है बॉडी लैंग्वेज और फेशियल एक्सप्रेशन। मतलब समझो, जैसे मैं आपके सामने से बैठ के बात कर रहा हूँ, तो कई बारी ना हम अपनी जो मूवमेंट्स करते हैं या हम ऐसे जो भी चीज़ें कर रहे होते हैं उसका भी एक असर पड़ता है। जैसे मैंने आपके सामने ये सारी बदतमीजी किया, अभी इधर से इधर हुआ, एडजस्ट किया खुद को, वैसे मैं ठीक था बट मैंने ऐसे दिखाने के लिए किया। बट इसमें क्या होता है दोस्तों, अगर आप अपना बॉडी लैंग्वेज के ऊपर काम नहीं कर रहे हो या फिर अकॉर्डिंग टू सिचुएशन आपका फेस काम नहीं कर रहा है, आप ऐसे हंसे जा रहे हो या आपने रोना ही लगाया हुआ है, देन दिक्कत आ सकती है। आपको ये चीज़ समझनी चाहिए कि फेशियल एक्सप्रेशन के साथ साथ आपकी बॉडी लैंग्वेज बहुत अच्छी हो। एक बार क्या हुआ, मैं एक जॉब करने गया था, पहली जॉब थी मेरी वो, तो वहाँ पर एक सर मिले मुझे, मतलब ठीक था, साथ का लड़का था, सर कहते थे हम एक्चुअली, ठीक है। तो उसने क्या किया, उसने मेरे को बोला कि जुनैद तुम्हारा ना ऐसे कम्युनिकेशन स्किल्स ठीक नहीं है। मैं एकदम से चौंक गया यार, मैंने बॉस को इंटरव्यू दिया है यार, बॉस ने मुझे सेलेक्ट किया है, तुम मेरा कम्युनिकेशन स्किल्स को खराब बता रहे हो। तो उसने बोला कि नहीं नहीं, कम्युनिकेशन बातचीत वाला नहीं, आपका बॉडी लैंग्वेज ठीक नहीं, आपको खड़ा होने का तमीज़ नहीं है, आप कैसे खड़े होते हो। तब वो मेरा सीनियर था, तो वो कह रहा था कि रिस्पेक्ट करो मेरी, तुम ऐसे कैसे खड़े हो सकते हो कुछ भी करके। मैं समझा, फिर मैंने कहा सर मैं अभी फर्स्ट टाइम यहाँ पर आया हूँ जॉब करने, तो मुझे प्लीज़ थोड़ी लर्निंग की ज़रूरत है, आप मुझे समझा दिया करें अगर आपको लगता है कुछ और कर रहा हूँ तो। फिर उन्होंने मेरे को बताया कि कहीं भी कुछ भी तरीके से खड़ा नहीं होना, हाथ बांध के कहीं भी ऐसे बदतमीजी नहीं करनी, तरीके से खड़ा होना। उससे पहले तक मैं अपने आप को बड़ा होशियार समझ रहा था, बड़ा काबिल तारीफ समझ रहा था कि मेरे जैसा तो बंदा ही नहीं है एंड ऑल। लेकिन वो बंदा एक्चुअली दिल्ली का था, उसको बहुत नॉलेज थी, बहुत दिन से काम कर रहा था, उसने मेरे को समझा दिया। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास है आई कॉन्टैक्ट एंड आपका पोस्चर। यार जब भी मैं इंटरव्यू देने जाता हूँ ना, मैं एग्जामिनर की आंखों में आंखें डाल के बात करता हूँ, मुझे नहीं लगती भाई शर्म, तो तुम भी इस चीज़ को छोड़ो, ठीक है। अभी तो ये फ्रंट कैमरा ऑन है बिकॉज यहाँ पर हमारा मोबाइल लगा हुआ है, तो फ्रंट कैमरे में मैं एक्चुअली नहीं देखता हूँ कि कहाँ मैं देख रहा हूँ क्या कर रहा हूँ, इसको भूल जाओ, ठीक है।
मैं एग्जामिनर की आंखों में एकदम झुक जाता हूँ, मैं उसको देखता हूँ कि भाई लड़की है तो भी, लड़का है तो भी, भाई हमें अपने आप को सही साबित करना है। अगर हम शर्माते रहेंगे या हम ऐसे उसके सामने नहीं बोलेंगे तो वो तो हमें भगा ही देगा ना ओवरऑल। तो आई कॉन्टैक्ट मेंटेन करो। अगर आप एक लड़की के साथ जा रहे हो, मैडम के साथ जा रहे हो, या फिर आपका इंटरव्यू है, चाहे वो लड़का है लड़की कोई भी ले रहा है, प्लीज़ आंखों में आंखें डाल के बात करो। मतलब घूरना भी नहीं है। अगर वो अपनी पलकें झुका रही है तो तुम भी झुका लो, बेशर्म मत बनो, लेकिन हाँ आई कॉन्टैक्ट मेंटेन करो। पोस्चर की बात चले देखो अभी मैं आपके सामने ऐसे बैठा हूँ, अगर मेरी बॉडी लैंग्वेज या मेरा पोस्चर सही नहीं है, मैं ऐसे कुछ भी डांस वांस करने लग जाता हूँ, कुछ भी करना, ये गलत है, ऐसे नहीं करना। बिल्कुल एक कॉमन तरीके से बैठो और हाँ सही से बैठ के बात करो, थोड़ा ऐसा आड़ा नहीं करना, थोड़ा सीधा नहीं करना, थोड़ी ऐसे एटीट्यूड नहीं मारना, इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। थर्ड इंपॉर्टेंट यह है कि touch and tone of voice, ठीक है। कई बारी हमारे जो टच होते हैं, जैसे हम किसी को टच कर रहे हैं, ऑफिस में बहुत ज़्यादा टच टच होया जाता है, हाथ वाथ मिलाना, ऐसे हग वग करना, ये आम सी बात है। आज का वैसे ये मॉडर्न फेस है, मॉडर्न वैल्यू है, तो नॉर्मल सी बात लगेगी सबको कि नहीं नहीं हग तो चलता है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना है, किस तरीके को किसको कैसे टच करना है, कहाँ पर कौन सी चीज़ें गलत हो सकती हैं और सही हो सकती हैं, इसके बारे में थोड़ा ध्यान रखो। और हाँ, टोन ऑफ वॉइस, अपनी आवाज़ का हमेशा ध्यान रखें। जहां ज़रूरत है तेज़ बोलने की वहां तेज़ बोलें, और जहां ज़रूरत है धीरे बोलने की वहां पर धीरे बोलें। अंडरस्टैंड? हाँ जी, हमारे दो पॉइंट हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तीसरा हमारे पास है एम्पैथी, भावनाओं को समझो। यार हम यहाँ पर बैठ के वीडियोस बना रहे हैं आपके लिए और आप हमारी भावनाओं को नहीं समझते हो, मतलब क्या है, आप इस वीडियो को शेयर नहीं करते हो, इस वीडियो को लाइक नहीं करते हो, आप इस वीडियो के नीचे कमेंट्स करके नहीं बताते हो कि क्या इंप्रूव करना चाहिए भैया। तो इस चीज़ को हम कहते हैं भावनाओं को समझना। एम्पैथी नहीं है आपके हमारे साथ इसका, ठीक है। अच्छा, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट्स करना, ये हमारे मुंह से बोलने का भी मतलब नहीं है। अगर आपको अच्छा लगता है कंटेंट, जाहिर सी बात आप सब कुछ करोगे, तो ये एक कम्युनिकेशन स्किल्स का हिस्सा है, जिसको हम कहते हैं कि दूसरे की भावनाओं को समझना, दूसरे की दृष्टिकोण को समझना कि इसकी नज़रें एक्चुअली कह क्या रही हैं, ये भी समझना ज़रूरी है। बहुत सारे लोग ना नज़र से अपनी बहुत कुछ कह जाते हैं। जो पहला प्यार आपको होता है वो नज़रों से होता है, ठीक है। आपकी गर्लफ्रेंड जो शायद आप बाद में वाइफ बन जाए या फिर आपका ऐसे दिल तोड़ के चली जाए, नज़रों से खेल होता है, ठीक है, नज़रों का ही खेल होता है, नज़रों से ही खेल होता है। तो थोड़ा नज़रों का ध्यान रखो, दृष्टिकोण का ध्यान रखो, सहानुभूति महसूस कराना ज़रूरी है, सिंपैथी दिखाना ज़रूरी है, ठीक है। अब जैसे मैं आपके लिए रात को तीन बज रहे हैं, जाग करके बढ़िया बढ़िया वीडियोस बना रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, एडिटिंग करेंगे अभी, और भी चीज़ें हैं, दुनिया भर का लाइट, गर्मी, पसीना सब आता है, ठीक है, मैनेज करते हैं, मेहनत करते हैं बिकॉज आपके लिए, ठीक है। और महसूस कराना चाहते हैं हम आपको कि भैया हम आपके लिए ही वीडियोज़ बना रहे हैं, बात को समझो। दूसरे की ज़रूरतों की चिंताओं को समझना, हम्म, ये भी एक कम्युनिकेशन स्किल्स का हिस्सा है कि दूसरों की ज़रूरत की जो चिंताएं हैं वो अपने हिस्से में ले लो, लेकिन लिमिट अनुसार। अगर किसी की जॉब नहीं लग रही है और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसकी जॉब लग जाए, ठीक है, तो ये बेस्ट बात है। लेकिन अगर मैं यही लेकर रोज़ बैठ जाऊँ कि इसकी जॉब लग क्यों नहीं रही, मैं लगवाऊंगा, ये करूँगा, वो करूँगा, तो फिर ब्लेंडर है, ठीक है। उतना काम ज़रूर करो, उतना किसी के बारे में ज़रूर सोचो जितना आप कर सकते हो, लेकिन वो पूरी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर लेना ये भी ठीक नहीं है। आज के वीडियो से हमने तीन चीज़ें सीखी। क्लियर एंड कॉन्शियस लैंग्वेज का इस्तेमाल करो, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का भी ध्यान रखो, एंड थर्ड एम्पैथी, यानी कि सिंपैथी का ध्यान रखो। सिंपैथी दो एक दूसरे को, एम्पैथी का भी ध्यान रखो, एम्पैथी का ध्यान ज़रूरी है। ये तीन बातें आज के इस एपिसोड में आपने सीखी हैं। अगर आप सीरियसली हमसे थोड़ी सी भी मोहब्बत करते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने एक दोस्त के साथ ज़रूर से शेयर करना। कम्युनिकेशन स्किल्स का बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, जाके परचेज कर सकते हैं। कीमत अभी बहुत ही कम है, फोर्टी नाइन रुपीज़। चलिए हम आपसे दूसरे वीडियो में मिलेंगे। मेरा नाम जुनैद है। इस वाले वीडियो में इतना ही। जय हिंद।